अब भैया यहाँ पे आके तो भैया अम्मी के तो पूरे पग खुल गए हैं। फ्रेंड्स मैं आपको एक राज बताती हूँ, मुझे पहले से ही पता था कि फ़नी मुझे क्या देने वाले हैं। तो चलो मैं आज के बाद तुम्हें कुछ नहीं दूंगा। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन साथ ही साथ दबा दें, जिससे कि मेरी आने वाली video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। चलिए तो चलिए <laughs> शुरू करते हैं डब्बा और फ़नी का मज़ेदार सा व्लॉग, जिसमें वो फार्म हाउस का टूर दे रही हैं, जो कि फार्म हाउस लिखा है अपने टाइटल में और बताया है हमारा खेत वाला घर। तो फाइनली एनिवर्सरी का जो सारा शोर शराबा था वो ख़त्म हो गया, छुट्टियां भी ख़त्म हो गई हैं और अब जो खाला है वो अपनी बेटी के साथ भोपाल वापस लौट रही हैं और उनके लिए टाटा बाय बाय हो जाती है और उसके बाद तैयारी होती है अपने फार्म हाउस के जाने की। अब भैया यहाँ पे आके तो भैया अम्मी के तो पूरे पग खुल गए हैं, हर चीज़ में इधर जाना उधर जाना, पूरी एक्साइटमेंट के साथ सारी डाइट का सब सत्यानाश कर दिया है। मीठा खूब दबा के आराम से खा रहे हैं डायबिटिक होने के बावजूद, अच्छे से जो चाहे वो कर रही हैं, घूम रही हैं, फिर रही हैं, रिक्शे में जा रही हैं, तो खूब मज़े आ रहे हैं। सबसे ज़्यादा जो अगर मज़े आए हैं ना बच्चों से ज़्यादा, तो वो तो अम्मी के आए हैं। और फ़नी भाई अपने दोस्तों को दिखाने के लिए मोदाहा आते के साथ ही बिल्कुल बम्बई का बाबू बन के घूम रहे हैं, चश्मा वश्मा लगा के। आप नोटिस करोगे हर कपड़ों पे आजकल चश्मा लगा के घूम रहे हैं, वो चाहे घर हो या बाहर हो। चलो बाहर तो समझ में आता है कि चलो चश्मा लगा लिया है, लेकिन घर में भी चश्मा लगा के बैठ रहे हैं। जो मेहमान आए हुए हैं मिलने के लिए उनसे भी चश्मे में टशनबाजी में मिल रहे हैं। और आजकल जो इंट्रो दिया जाता है तो उसमें जो है दो लाइनें यानी कि दो वर्ड जो है वो फ़नी को परमानेंट दे दी गई है कि खुशामदीद स्वागत है, आप सबका स्वागत है। स्वागत जो बोलेंगे वो फ़नी बोलेंगे और फिर बाद में इंशाल्लाह आप सब भी ठीक होंगे। तो मतलब ये जो दो तीन <laughs> वर्ड हैं वो उनको बोलने ज़रूरी हैं, सो उनको वो दिए गए हैं जिससे कि वो उनकी कंटिन्यूटी बनी रहे। यहाँ आने के बाद भी उनको छोड़ना नहीं है, क्योंकि व्लॉग की एंडिंग और व्लॉग की ओपनिंग तो उन्हीं को करानी है। पिकनिक मनाने के लिए इंसान को कंफर्टेबल कपड़े पहनने चाहिए, ना कि एनिवर्सरी टाइप के वो हैवी से कपड़े पहन लेने चाहिए, जिससे कि चलने फिरने में दिक्कत हो रही थी। देखा था ना जब जा रहे थे तो चला भी नहीं जा रहा था मैडम से, और वो जो वायर कूद कर जा रही थी तो उसमें वो ड्रेस इलझ कर ये मुंह के बल गिर सकती थी। तो ज़रूरी था ये ढीला डाला सा प्लाजो सा इस तरह से हैवी वाला प्लाजो सूट पहनकर वहाँ पर पिकनिक मनाने के लिए जाना। सीधा सादा सा कोई सिंपल सा सूट पहनते ना, जैसे बाकी लोगों ने पहने हुए थे। अब भाई पिकनिक तो पूरे ख़ानदान की है और जो मेहनत है वो बेचारी उस रुखसाना बाजी की, क्योंकि खाना पीना तो सारा उसी को बनाना है। वो भी किस पे फरमाइश की गई है कि खाना पीना जो बनेगा वो वहाँ ईंटों पे बनाया जाएगा, यानी कि सो कॉल्ड जो वो टेम्परेरी चूल्हा होता है उस पर। तो सारी तैयारी भी वो करे, बनाए भी वो, और खाएंगे ये सारे फैमिली वाले, और इंजॉयमेंट किसका, इन लोगों का। और मैडम कह रही हैं अरे मैं तो उतर गई, बहुत बड़ा गड्ढा था और ज़्यादा धक्के मुझसे नहीं खाए जाएंगे। धक्के नहीं कहते मैडम उसको, उसको कहते हैं धचके, यानी कि जर्क। और वहाँ पे पहुँच के अम्मी तो शुरू हो गई भैया चने की भाजी तो पता नहीं क्या उनके लिए क्या अमृत है क्या है, तोड़ तोड़ के कच्ची खा रही हैं। ये तो देखो वो खेत है, गंदगी है, धूप, मिट्टी, बारिश, बस इनको हाइजीन नाम की कोई चीज़ नहीं है। कोई भी चीज़ हो, अगर आप फल वाले से फल भी लेकर आते हो तो बिना धोए तो उसको भी नहीं खाते ना, लेकिन वहाँ से भाजी तोड़ी और उसको उठा के सीधा मुँह में ऐसे ही डाल लिया। माँ बेटी दोनों ही ऐसी हैं। खेत का घर का टूर हो देते हुए बताती हैं कि यहाँ भूत आते हैं। हाँ, भूत को भी तो कंटेंट में लेना है ना, क्योंकि अगर ये भूत दिखाएंगी तो इनके जो अभी जो 1.7 तीन दिन में आ रहे हैं, फिर वो जो ना 4-5 मिलियन पहुंच जाएंगे। सो भूत को दिखाना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए फ़नी से पूछ रही थी क्या भूत यहाँ पे आते हैं। वाह, कैसी अनोखी बातें करती हैं। और वो जो बच्ची है ना भाई, मुझे तो देखकर उस बच्ची को बड़ा मज़ा आया। उसने एग्जैक्टली डायलॉग वो बोला जो जनाब ने वहाँ पर खेतों पे बोला था। उस डायलॉग को कौन कैसे भूल सकता है, क्योंकि उस डायलॉग के पीछे जो इतना पचका हुआ था और इतना जो उनके जो भाई कज़न ब्रदर थे उन्होंने जो इतना बड़ा बवाल किया था कि हमारे खेतों को अपना खेत बता दिया, जहाँ जहाँ तक नज़र जा रही है वो हमारे खेत हैं। एग्जैक्टली लाइन टू लाइन उस बच्ची ने वही लाइन बोली, तो वही हमें तो पुरानी बातें याद आ गई। अब बच्चों को शहर की हवा लग गई है तो बोरिंग के पानी को कह रहे हैं नहीं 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 मुझसे नहीं हो पाएगा। और फ़नी भाई बता रहे हैं कि ये पानी बहुत अच्छा है, अगर वो पानी स्टोर्ड है और खुला हुआ पानी है तो वो अच्छा कहाँ से हुआ। हाँ, बोर का जो डायरेक्ट पानी आता है उसमें से आप लेकर पियेंगे तो वो तो आपका फ्रेश पानी हो गया, लेकिन अगर आप स्टोर्ड पानी है और उसमें आपने टंकी लगा रखी है और वो कवर्ड भी नहीं है तो फिर वो अच्छा पानी कहाँ से हुआ भाई। ऊपर से बोलते हैं फ़िल्टर का बाप है ये वाला पानी। और मैडम का क्या काम है, बेचारी वो तो लग गई अपने काम पर, ये सामान निकाला वो सामान निकाला, और ये कैमरा लेकर पहुंच गई है वहाँ पर बैठ के खा रही हैं। कहती हैं ये ये हो गया है, वो वो हो गया, और वो बेचारी बना रही हैं बैंगन का भरता और ये और वो, वो एक एक चीज़ निकाल रही हैं थैले में से और ये एक एक चीज़ कैमरे में शूट कर कर दिखा रही हैं। मतलब पिकनिक पर जा रहे हैं, घर से बेडशीट चटाई वो लेने का कोई मतलब नहीं है, कैसे कैसे ज़मीन पर बैठे हुए हैं। और मुझे तो बड़ा अजीब लगा जेंट्स को देखकर, अरे दो तीन चटाई ले ली होती, बेडशीट ले ली होती, उनको बिछा के अच्छे से आराम से बैठा होता। एक जो है कट्टे की तिरपाल सी बिछाई हुई जिस पर अम्मी और वो डॉक्टर खाला शायद बैठे हुए हैं और बाकी के लोग तो बस ऐसे ही बैठे हुए हैं। पिकनिक जा रहे थे तो प्लानिंग के साथ जाते, थोड़ा सा तमीज़ के साथ जाते, जिस तरह से लोग पिकनिक पर जाते हैं। अब वो जो काम करें और उसको ना जताएं तो ऐसा तो पॉसिबल है नहीं। तो वो जाते जाते ये बता रही हैं कि यहाँ एक कमरा बना हुआ था और इसका काम जो है वो काफ़ी दिन से चल रहा था, तो यहाँ हमने ये घर बना दिया है, क्योंकि ये जता दिया कि ये घर तो मैं बनवा रही हूँ, यानी कि मेरे पैसे से बन रहा है। घर रेनोवेट करा दिया, फ़नी भाई को आईफोन दिला दिया, और अभी जो बुलेट है वो मुंबई में वेट कर रही है, क्योंकि एनिवर्सरी का गिफ्ट भी तो देना है ना फ्रेंड्स। तो जब तो फ़नी भाई उछले उछले घूम रहे हैं। ये सब देखकर ना मुझे वो पुरानी video याद आती है जब ये भोपाल आई थी अपनी खाला के पास और उन्होंने एक video बनाई थी आठ मिनट कुछ सेकंड की, और क्या भर भर के इन्होंने ज्ञान बांटा था। फ़नी ऐसा नहीं है, फ़नी मेरे पैसों के पीछे नहीं है, फ़नी ने ऐसे किया, फ़नी मेरा रिचार्ज कराता था, तो अब ज़िंदगी भर तुम उसका <laughs> रिचार्ज करा देना, ठीक है ना। अब ज़िंदगी भर तुम्हें उसका भरना भरना, यानी कि खेत पे घर बनाना हो, घर रेनोवेट कराना हो, फिर प्लॉट बन, ख़रीदना हो, और फिर ज़मीन एक जगह और ख़रीदनी हो, गाड़ी ख़रीदनी हो, बिजनेस सेटअप करना हो, तो अब ज़िंदगी भर यही करना, क्योंकि ये तो अब रिवायत हो गई आपके घर की, यानी कि औरतें कमाती हैं, औरतों के पैसों पर मर्द जो है वो इंजॉय करते हैं। अब पूरी पलटन को लेकर बबलू भाई के घर चले जाते हैं। बबलू भाई कौन आप पूछेंगे तो बबलू भाई जो है वो फ़नी के फ्रेंड हैं। अब फ़नी के फ्रेंड के घर इतनी सारी पलटन को लेके जाना, चाहे किसी के घर में इंतज़ाम हो या ना हो, या किसी के घर में बैठने की जगह हो या ना हो, लेकिन नहीं, अरे भाई तुम्हें जाना था तुम लोग आराम से चले जाते, लेकिन पूरी पलटन को लेके कितने सारे लोग थे, सबको लेकर वहाँ पर पहुँच जाती हैं हमारी डब्बा मैडम। और वहाँ पे एक बुज़ुर्ग लेडी थी, मुझे सच में उनको देखकर बहुत हंसी आ रही थी। वो जिस तरह से बार बार झुक झुक कर उनको प्यार कर रही थी ना डब्बा को, तो वो बहुत ही ज़्यादा फ़नी लग रहा था। मतलब ठीक है वो बड़ी बुज़ुर्ग हैं, वो अपने आशीर्वाद दे रही थी, प्यार दे रही थी, लेकिन जिस तरह से वो बिहेव कर रही थी कभी अम्मी के साथ कभी डब्बा के साथ, वो बहुत ज़्यादा फ़नी लग रहा था। और फिर वापस से वही हमने जो पहले पिछले पॉडकास्ट में बताया था कि क्योंकि वो बच्ची सहर जो है वो हमेशा जो है स्टोल डालती है गले में, तो उसको देखकर या ये कह लो कि गांव की वजह से कि गांव की औरतें किसी भी तरह की बातें ना बनाएं या फिर उनको सुनना ना पड़े किसी भी तरह से, तो जो फ़िज़ा है वो भी वहाँ पर दुपट्टा यानी कि स्टोल डालकर ही घूम रही है, जो कि तरीका तो यही है कि आगे से कवर कर कर रखना चाहिए अपने आप को। अब देख लो घर की बहू को, मतलब पैदल पैदल रात को निकल रही है, रात हो रही है, गांव का माहौल है, लेकिन घूमना फिरना चाट पकौड़ी खाने बिना तो इनका कुछ डाइजेशन होना नहीं है। और फ्रेंड्स मैंने तो पहले ही कहा था कि घूमना फिरना, शॉपिंग और बाहर का खाना पीना, यही तो इनका कंटेंट है, तो और कोई नहीं है। और वो जो गाड़ी चलाता है वो लड़का भी घर पर नहीं है क्योंकि मुशायरा हो रहा था, तो ये बच्चों को लेकर रात को ही निकल पड़ी। ये तो देखो जवान बच्चियाँ दो आपके साथ हैं और आपका जो माहौल है गाँव का वो ऐसा कोई ज़्यादा अच्छा भी नहीं होता है, तो इस हिसाब से जो है ना ये जाना मेरे हिसाब से तो बिल्कुल ठीक नहीं है, लेकिन डब्बा को तो सब चलता है। और क्यों गए थे? क्योंकि पार्टी करनी है चिल्ड्रंस डे पर, और मेरी पार्टी तो अमरूद से ही होती है। अब पार्टी भी करने के लिए गए हैं और तो चलो भाई ये सब चीज़ें बना लेते हैं। <laughs> अब बारी आती है वो पॉपकॉर्न बनाने की, जो कि बनी बनाई चीज़ भी डब्बा मैडम से नहीं बनी। अब उसमें भी ख़राबी बता दी, तो मैं तो यहाँ यही कहूँगी कि नाच न जाने आंगन टेढ़ा, यानी कि उसमें कुछ नहीं लिखा, सारे इंस्ट्रक्शन उसमें लिखे होते हैं, बस आपको जो कंसिस्टेंसी है गैस की वो मीडियम फ्लेम पर करके रखनी होती है और वो अपने आप ऑटोमेटिक बन जाते हैं। मेरी बेटी बनाती है, वो एक दाना भी उसमें ऐसा नहीं रहता कि वो फूलता नहीं है। लेकिन डब्बा ने क्या कहा है कि नहीं ये पॉपकॉर्न ही ख़राब है, पॉपकॉर्न ख़राब है तो उस पर एक्सपायरी डेट देख लेनी चाहिए थी, लेकिन अगर एक्सपायर भी हो जाते ना तब भी वो पॉपकॉर्न फूलती है, क्योंकि वो जो जिस तरह से प्रेजेंटिव होकर रखती है ना तो वो सीली हुई नहीं होती है। अगर आपकी मक्का सीली हुई होती है तो ही नहीं फूलती है वो।
अदरवाइज़ तो बटर के साथ नमक के साथ जब वो मिक्स होकर आता है ना, हंड्रेड परसेंट वो फूलते हैं। हाँ वो बात अलग है कि आपको बनाने नहीं आए। दूसरी बार गैस तेज़ कर दी, पहली बार मैं कम कर दी थी तो इसलिए फूले नहीं, दूसरी बार मैं गैस तेज़ कर दी और वो सारे के सारे जलाकर भट्टे लगा दिए। तो फाइनली ये नतीजा निकला कि फ्रेंड्स हमने सारे ने दिमाग चला लिया है, लेकिन ये पॉपकॉर्न ही ख़राब है। चलो भाई हमने मान लिया पॉपकॉर्न ख़राब है, जब किसी को नाचना नहीं आता तो वो यही कहता है कि आंगन टेढ़ा है। और फिर बचपना बरकरार रखने के लिए उस पर लेक्चर दिया जाता है, क्योंकि खुद तो बत्तीस साल की होने के बाद भी अभी भी जो ना किज़ा के आन से भी छोटी है, और तो और मैं तो कहूँगी शहर से भी छोटी है, और <laughs> चलिए छोड़िए वो भी, मैं तो ये कहूँगी जो जियान है ना उससे भी छोटी है। क्यों? क्योंकि ये बड़ा होना नहीं चाहती, काम इसको भी कोई करना नहीं आता, हर काम को इसको बिगाड़ना है, छोटी छोटी सी बात पे मुँह फुलाना है। और जब तक किसी भी व्लॉग में एक बार फ़नी से गुस्सा ना हो जाए और अपने जो मोटे मोटे दीदे हैं उनको इस तरह से घुमा घुमा के बड़ा अजीब तरीके का फेस ना बना के दिखा दे, तब तक तो व्लॉग कंप्लीट ही नहीं होता। और मोदाहा आके तो बस यही होता है। लंच टाइम हो गया है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं लंच में क्या है। डिनर टाइम हो गया है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं डिनर में क्या है। वो बेचारी बनाती रहती है और ये बेचारी खाती रहती हैं, और तो और इतनी भी जहमत नहीं उठाती हैं कि और तो और तुम्हें पसंद है अमरूद तो वो काट कर देगी, तुम्हें पसंद है सिंगाड़े तो वो छील कर देगी। और बेटी खाला ससुराल गई हैं तो अम्मी को मछली बनानी है, क्योंकि वो मछली बनकर जाएंगी बेटी के ससुराल, तो इसलिए वो जो है बना रही हैं और बनाकर जो तल रही हैं उनको तल के बीच में खा भी रही हैं। मतलब ये जो है एक अच्छी गृहिणी की निशानी नहीं होती है कि आप पकाते हुए बीच में से कुछ भी इस तरह से निकाल कर खाओ। पता है हमारी दादी अम्मी कहती थी कि ये बहुत ही गलत चीज़ होती है एक लेडी को कि पकते हुए चीज़ में से निकाल कर खाना एक अच्छी निशानी नहीं है अच्छी गृहिणी की। अब अम्मी ने एहसान करके फ़िश तो बना दी, अब फ़िश वो लेकर जा रही है फ़नी के लिए, अम्मी पापा के लिए, अपने लिए। और तो और लेकिन बेचारी को इतनी मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि अम्मी ने तो बनाया नहीं, अम्मी तो थक गई होंगी ना भाई। फिर तो मुझे ना पता जब अम्मी ऐसे काम करती है तो मुझे वो याद आता है, मैं तो थक गई भाई साहब, तो वो तो थक गई होंगी भाई साहब, तो फिर अब कौन बनाता है। एक चावल उबालने के लिए भी मतलब उन्होंने इतनी जहमत नहीं उठाई कि मैं चावल उबाल के दे दूँ, और ये भी इतनी जहमत नहीं उठा रही कि मैं चावल उबाल लूँ, जबकि ये छोंक कर नहीं बनाते। बहुत सारे लोग जीरे में छोंक कर बनाते हैं जो कि दाल के साथ या कढ़ी के साथ या किसी के साथ भी खाए जा सकते हैं, लेकिन फ़िश के साथ भी छोंके हुए चावल भी खाए जा सकते हैं और बॉयल चावल भी खाए जा सकते हैं। उनको सिर्फ बॉयल करना है, उसमें भी इतनी मशक्क़तें उठानी पड़ रही है कि ना बेटी खाला के घर पे बने थे ना अम्मी ने बनाए थे, तो इसका मतलब अब मुझे घर जाकर बनाने पड़ेंगे। और दोस्तों में जाने की वजह से जो फ़नी पर जो गुस्सा बरसा है और जो इतनी मोटी मोटी आंखें निकाल निकाल के टेढ़ी मेढ़ी करके जो डराया है, बेचारे की हालत इतनी पतली थी कि उसकी आवाज़ से पता चल रहा था कि बेचारा कितना डरा हुआ है।
सरेआम तीस लाख लोगों के सामने वो सॉरी बोल रहा है। इस औरत को बिल्कुल शर्म नहीं आती है। अरे तुम वहाँ मुंबई में तो उसको रखती हो, अगर वो यहाँ कुछ दिन आकर अपनी मन मर्जी से अपने यार दोस्तों के साथ में कुछ देर के लिए चला जाता है, खेल लेता है, अपना एंजॉय कर लेता है, तो तुम्हें उसमें क्या प्रॉब्लम है? तुम भी तो एंजॉय कर रही हो ना अपनी फैमिली के साथ। तुम आए दिन आए दिन दिन भर में पचास चक्कर लगा रही हो डॉक्टर खाला के घर पर, पचास चक्कर लगा रही हो अपने ससुराल में, घर का तुम कोई एक काम कर नहीं रही हो। ऊपर से अगर वो कुछ दिन बाद फिर तुम उसे लेके जाने ही वाली हो फिर महीनों के लिए, तो अगर वो कुछ दिन अपने दोस्तों के साथ रहना चाहता है और अपने उन दिनों को एंजॉय करना चाहता है तो क्यों उसके बेचारे के पीछे पड़ी रहती हो? और फिर बारी आती है गिफ्ट अनबॉक्सिंग की, जो कि हम पिछले दो व्लॉग से सुन रहे हैं कि गिफ्ट अनबॉक्सिंग करेंगे, जो कि एनिवर्सरी में तो टाइम नहीं था। उसके बाद लास्ट में एक मैसेज के जो लोग हमसे मिलने आते हैं प्लीज़ वो कुछ ना लेकर आएँ, क्योंकि आप तो सब कुछ रख लेती हो तो लोग आपके व्लॉग में देखते हैं, तो इसलिए लोगों को लगता होगा कि जब लोग आते हैं और चीज़ें लेकर आते हैं और आप उनको रख लेते हो, अगर हम खाली हाथ आएंगे तो हमें अच्छा नहीं लगेगा। तो या तो आप व्लॉग में ही लौटा कर वापस दिखाओ तो, तो लोगों को लगेगा कि जब वो लेंगे ही नहीं तो हम लेकर क्यों जाएँ। लोग अपने पैसे खर्च करते हैं इसलिए कि ताकि आप उनको ले और आप उनको लेकर रख भी लेते हो। एक बार भी किसी भी व्लॉग में आपने किसी का सामान लौटाया नहीं है, वापस ये नहीं किया है कि आप ये वापस ले जाओ मैं नहीं लूँगी। ये सिर्फ इतनी डिग्निटी तो सिर्फ आपके भाई भाभी दिखाते हैं। इस चीज़ में मैं उनकी तारीफ़ करूँगी। कोई भी कोई सामान लेकर आता है वो बिल्कुल नहीं लेते और बहुत ही प्यार के साथ, रिस्पेक्ट के साथ उसको लौटा दिया जाता है। तो यही अगर आप करोगी ऐसे मैसेज देने की बजाय जैसे मैसेज आप दे रही हो कि जो भी आए प्लीज़ खाली हाथ आओ, आपका आते हो, आपका इतना प्यार ही हमारे लिए काफ़ी है, ये कहने की बजाय उनको लौटा कर दो, जिससे कि लोग जो आए वो ना लेकर आएँ। तो भाई ये था मेरा एक रिएक्शन video. वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो subscribe कीजिएगा। मिलती हूँ एक और अच्छी सी video के साथ। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।